नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Gyan Ganga में। आज मैं आप लोगों के लिए कुछ नई चीज़ लेकर आई हूँ। आप सभी को स्क्रीन पे दिखाई दे रहा होगा फेसबुक। आप लोग भी सोच रहे होंगे कि आज ये फेसबुक से नया क्या आ गया, तो मैं आपको बताऊंगी आगे वीडियो में। लेकिन वीडियो स्टार्ट करने से पहले यदि आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकॉन को प्रेस कर लीजिए ताकि आगे आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो चलिए दोस्तों, स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। दोस्तों, फेसबुक से रिलेटेड मैं आपको ये नई चीज़ बताने वाली हूँ कि फेसबुक के जो शोधकर्ताएँ हैं उन्होंने एक नया सिस्टम तैयार किया है जिसमें कुछ ही सेकंड में 2D image जो है उसे आप 3D में कन्वर्ट कर सकेंगे। कई बार ऐसा होता है कि यूज़र्स को 2D image 3D में कन्वर्ट करना होता है, लेकिन वो खोजते रह जाते हैं, बहुत लंबा प्रोसेस रहता है गूगल पे। तो दोस्तों, इसी से रिलेटेड फेसबुक में एक नया सिस्टम लॉन्च किया है। आइए दोस्तों, जानते हैं इसके बारे में कि ये सिस्टम क्या है। फेसबुक के शोधकर्ताओं ने एक एंड टू एंड सिस्टम तैयार किया है। इससे यूज़र्स स्मार्टफोन से ली गई 2D तस्वीरों को चंद सेकंड में 3D में कन्वर्ट कर सकेंगे। शोधकर्ताओं ने ये बताया कि ये एक नया फ्रेमवर्क यूज़र्स को 3D photography के लिए अधिक प्रैक्टिकल अप्रोच प्रदान कर सकता है, साथ ही कई नई डिज़ाइन के बारे में सुझाव देता है। यूज़र्स किसी भी मोबाइल डिवाइस पर इस टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल कर सकेंगे और रियल टाइम में 2D image को 3D में कन्वर्ट कर सकेंगे, वो भी बिना किसी प्रोफेशनल फोटोग्राफी स्किल्स के। इस प्रक्रिया को पूरा होने में केवल चंद सेकंड का समय लगता है और यह सिस्टम नई पुरानी हर तरह की तस्वीरों पर काम कर सकता है। इसमें सबसे अच्छा फीचर यही है कि ये किसी भी फ़ोन पर काम कर पाएगा। आप कोई भी फ़ोन ले लीजिए, ये सब पे एप्लीकेबल होगा। फेसबुक पर काम के प्रमुख लेखक और शोध वैज्ञानिक हांस कोफ ने कहा है कि शुरुआत में सभी तस्वीरें ब्लैक एंड वाइट और ग्रैनुअल थी, फिर रंगीन फोटोग्राफी आई और फिर डिजिटल फोटोग्राफी ने हमें उच्च गुणवत्ता और बेहतर रिजोल्यूशन वाली तस्वीरें दी। इस सिस्टम को तैयार करने के लिए फेसबुक एआई की मदद ली है। नए सिस्टम को और भी बेहतर बनाने के लिए शोधकर्ताओं ने पब्लिक डोमेन में उपलब्ध करोड़ों 3D तस्वीरों के ज़रिए ट्रेन किया। इसके लिए फेसबुक एआई की मदद ली गई। फ्रेमवर्क में 2D input image को टेक्सचर इनपेंटिंग और जियोमेट्री कैप्चर को भी 3D में कन्वर्ट करना शामिल है, जिससे ऐसी तस्वीरें मिलती है जो अधिक सक्रिय और जीवंत लगती हैं, बहुत ही रियल लगती हैं।
हर ऑटोमेटेड स्पेस जो यूज़र के 2D फ़ोटो को सीधे उनके मोबाइल डिवाइस से कन्वर्ट करता है, कई प्रकार के मेक और मॉडल पर चलने के लिए ऑप्टिमाइज किया गया है और यह डिवाइस की लिमिटेड मेमोरी और डेटा ट्रांसफ़र क्षमताओं के साथ काम करने में सक्षम है। टीम ने ये भी कहा है कि यूज़र्स को इससे तुरंत संतुष्टि मिलती है क्योंकि 3D रिजल्ट्स कुछ ही सेकंड में जनरेट हो जाता है। तो ये बहुत ही अच्छा सिस्टम लाया गया है फेसबुक के द्वारा। इसमें फेसबुक के जो शोधकर्ता हैं उन्होंने हाई क्वालिटी 3D अनुभवों को बढ़ाने के लिए नए और आविष्कारशील तरीकों की ओर काम कर रहे हैं, जो कंप्यूटर विजन, ग्राफिक्स और मशीन लर्निंग को आगे बढ़ा रहे हैं। भविष्य के लिए टीम मशीन लर्निंग तरीकों की जांच की जा रही है जो मोबाइल डिवाइस के साथ लिए गए वीडियो के लिए हाई क्वालिटी डेप्थ का अनुमान लगाने में सक्षम होगी। फेसबुक के शोधकर्ता अगस्त में सिग्राफ 2020 कॉन्फ्रेंस में अपने सिस्टम को प्रदर्शित करने के लिए तैयार हैं। तो दोस्तों, ये काफ़ी जल्दी लॉन्च होने वाली है, ठीक है। तो अब 2D को 3D में कन्वर्ट करना बहुत ही आसान हो जाएगा इस सिस्टम के द्वारा जो कि फेसबुक के द्वारा रेडी की गई है, क्योंकि आजकल ये सब चीज़ें आप सर्च करते रह जाओगे लेकिन जल्दी मिलती नहीं है। तो ये बहुत ही अच्छा सिस्टम है। तो दोस्तों, ये था आज फेसबुक के बारे में कि उन्होंने कौन सा सिस्टम रेडी किया है। तो दोस्तों, वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। तो आज के लिए बस इतना ही। वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। Thanks for watching.